आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही सिंपल तरीके का chocolate cake जो बनाने में बहुत आसान है और बिना किसी एग्स और बिना अवन घर की नॉर्मल कढ़ाई में बनाएंगे आज हम इसे। और खाने में ये एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करेंगे और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसके लिए ना सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप दूध, नॉर्मल रूम टेम्परेचर के ऊपर है ये दूध। और इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच Vinegar यानी कि सिरका। आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं इसमें। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस दूध को पाँच दस मिनट के लिए एक साइड पे रख दीजिए ताकि दूध जो है ना ये थोड़ा कर्डल हो जाए। और इसके बाद एक दूसरे बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ डेढ़ छोटा चम्मच Coffee Powder और साथ में डाल देंगे डेढ़ बड़ा चम्मच यानी कि one and half table spoon गर्म पानी। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो बस ये कॉफ़ी कंकॉक्शन भी तैयार है, इसे भी एक साइड पे रख देंगे। और इसके बाद अब हम फटाफट से पहले अपनी कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। तो इसके लिए ना कोई भी मोटे तले वाली कढ़ाई ले लीजिए आप और इसमें थोड़ा नमक डाल देंगे। नॉर्मल खाने वाला नमक है ये जो हम रूटीन में यूज़ करते हैं। और इसके ऊपर एक स्टैंड रखेंगे और इसे अब हम ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे। और हम मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो मैंने ना यहाँ पर ये छः इंच का मोल्ड लिया है। इसे थोड़ा अच्छे से ऑयल से ग्रीस करेंगे पहले सारी साइड से और फिर इसमें मैं एक बटर पेपर लगा के इसे भी थोड़ा ग्रीस कर लूँगी। आप इसकी जगह नॉर्मल मैदे से भी डस्ट कर सकते हैं अपने इस मोल्ड को। तो बस मोल्ड भी हो गया तैयार। इसके बाद अब हम अपना केक का बैटर बनाएंगे। तो उसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ एक तिहाई कप ऑयल और इसमें डालेंगे एक तिहाई कप दही। घर की नॉर्मल ताज़ी दही ली है मैंने यहाँ। और आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच मैं यहाँ पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। तो इन तीनों चीज़ों को पहले पूरे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें तकरीबन तीस से चालीस सेकंड तक, ताकि ये एकदम क्रीमी और फ्लफ़ी हो जाए। तो इसे पूरा अच्छे से मिक्स करने के बाद अब ये जो मिक्सचर है ना ये एकदम क्रीमी और एरी हो गया। तो इसके बाद इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे और इसमें डालेंगे एक कप मैदा, एक चौथाई कप Cocoa Powder, एक छोटा चम्मच Baking Powder, एक चौथाई छोटा चम्मच Baking Soda और एक पिंच इसमें नमक ऐड करेंगे। तो बस इन सारी चीज़ों को छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना हो। और इसके बाद ना अब हम इन चीज़ों को मिक्स करने के लिए यूज़ करेंगे एक स्पैचुला ताकि ये मिक्सचर ओवर मिक्स ना हो। और इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस तरह से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स करना है अब हमें इसे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने और अब हम इसमें डाल देंगे अपना ये कॉफ़ी का मिक्सचर और इसे भी मिक्स कर लेंगे। अच्छा, कॉफ़ी डालना इसमें optional है, अगर आपको इसका फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, बट हल्की सी कॉफ़ी चॉकलेट के साथ ना इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा अच्छे से एनहेंस करेगी, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि इसे ज़रूर ऐड करिएगा। और इसके बाद डालेंगे ये दूध। तो ये देख रहे हैं आप कि कैसे एकदम कर्डल कर गया है ये सिरका डालने की वजह से। तो इस दूध को थोड़ा थोड़ा करके अब हम इसमें डालते जाएंगे और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। और दूध डालने के बाद भी इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से ही मिक्स करना है। तो बस इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है। और आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी, तो बिल्कुल ऐसा रिबन जैसा फ्लोई बैटर बनाना है हमें। तो बस बैटर हो गया तैयार। इसे अब हम डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में।
और मोल्ड को थोड़ा टैप करेंगे। तो बस मोल्ड भी तैयार है और इधर ये कढ़ाई भी अब अच्छे से गर्म हो गई है, बहुत ही अच्छी हीट आ रही है इसमें से। तो अब हम केयरफुली इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के ना लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक। और ये टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो 30 मिनट पे आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। तो इस केक को पकते हुए पूरे 40 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे एक बार चेक करेंगे। तो केक पूरे अच्छे से फूल गया है। एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करें तो आप देख रहे हैं कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर है, केक बिल्कुल तैयार है। अगर आपकी टूथपिक अभी भी थोड़ी गीली आए ना तो आप इसे थोड़ी और देर तक भी पका सकते हैं। तो चलिए इस मोल्ड को निकाल के अब मैं एक रैक के ऊपर रख दूँगी ताकि ये केक बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाए। और इसे एक कपड़े से ढक के रखेंगे ताकि इसके ऊपर की सरफेस जो है ना ये ड्राई ना हो। तो जब तक हमारा ये केक ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए Cream यानी कि आइसिंग की तैयारी कर लेंगे। तो इसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ 1 कप Cream और ये non dairy whipping cream use की है मैंने यहाँ। और साथ में डालेंगे 1/4 कप पिसी हुई चीनी। और क्योंकि ये जो Cream है ना ये पहले से ही मीठी है तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ी कम चीनी ऐड की है। और साथ में मैं डाल रही हूँ 1/4 cup cocoa powder, unsweetened cocoa powder है ये। तो अब हम इन तीनों चीज़ों को ना अच्छे से विप करेंगे, बट उससे पहले इसे थोड़ा सा मिक्स कर लीजिएगा क्योंकि ये जो पाउडर है ना अगर आपने ऐसे ही अपना ये विस्कर चला दिया तो सारा का सारा उड़ उड़ के आपकी किचन ख़राब करेगा। तो बस इस तरह से थोड़ा मिक्स करने के बाद अब हम इसे विप करेंगे। तब तक विप करना है जब तक इस Cream में ना अच्छे से स्टिफ पीक्स ना बननी शुरू हो जाएं। तो मैंने इसे अच्छे से विप कर लिया है और आप देख रहे हैं कि Cream में स्टिफ पीक्स बन रही हैं। और Cream ना इतनी अच्छे से विप होनी चाहिए कि जब आप अपने इस बोल को उल्टा करके चेक करेंगे ना तो ये Cream बिल्कुल भी गिरेगी नहीं। तो इतने अच्छे से हमें अपनी इस Cream को विप करना है। तो चलिए Cream तैयार है और इस Cream को जब तक यूज़ ना करें ना तब तक के लिए इसे फ्रिज में रख दीजिएगा। और इसके बाद अब हम एक शुगर सिरप भी बना लेंगे अपने केक को मॉइस्ट करने के लिए। तो उसके लिए 2 बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डाली है मैंने यहाँ, आप नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं। और साथ में थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल दीजिए, अच्छे से मिक्स करिए तब तक जब तक कि चीनी बिल्कुल घुल ना जाए। तो बस ये शुगर सिरप भी तैयार है, इसे रखेंगे एक साइड पे। और अब हम चलेंगे अपने केक की तरफ। तो ये केक अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो सबसे पहले ना चाकू से एक बार इसकी साइड्स को अलग कर लेंगे और फिर इसके ऊपर कोई भी प्लेट या बोर्ड रखिए और इसे उल्टा करिए और इस केक को अब हम बाहर निकाल लेंगे। तो बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है ये। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये स्पॉन्जी chocolate cake. आप देख रहे हैं कि कितना एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मॉइस्ट है ये, बहुत ही एकदम जालीदार टेक्सचर है इसका। तो चलिए केक तो हो गया तैयार। अब हम इन सारी चीज़ों को असेंबल कर लेंगे। तो केक को एक फ्लैट सरफेस के ऊपर रखेंगे और इसे पहले लेयर्स में कट करेंगे। तो सबसे पहले ना मैं ऊपर की अनइवन लेयर को रिमूव कर रही हूँ ताकि ऊपर से हमें एक फ्लैट टॉप मिले। तो आप देख रहे हैं इसके अंदर का टेक्सचर एकदम जालीदार है ये। और इसके बाद अब हम अपने इस केक को लेयर्स में डिवाइड कर लेंगे, जितनी भी लेयर्स में आप इसे बनाना चाहते हैं। मैं आज इसे 3 लेयर्स में बना रही हूँ। तो उसके लिए 2 कट्स लगाएंगे इसमें, और चाहे तो आप सेरेटरी नाइफ से नॉर्मल कट कर सकते हैं, बट मैं इसे आसान बनाने के लिए क्या करती हूँ ना कि एक इसके आसपास पहले इस तरह से नाइफ से बाउंड्री बना लेंगे।
तो इस तरह से ये दो बाउंड्रीज बनाने के बाद अब मैंने यहाँ एक थ्रेड लिया है, नॉर्मल धागा है ये, इसे डालिए एक तरफ से इस तरह से और इसे धीरे धीरे अपनी तरफ खींचते जाएंगे ना तो ये केक बहुत ही आसानी से कट जाएगा। तो बस ये एक लेयर अलग हो गई है हमारी। इसी तरह से मैं दूसरी लेयर को कट कर लूँगी। तो बस ये केक की तीन लेयर्स आ गई हैं हमारे पास। अब हम इन सारी चीज़ों को असेंबल कर लेंगे। तो उसके लिए केक टर्न टेबल ले सकते हैं आप, या फिर एक कटोरी के ऊपर ना कोई भी फ्लैट सरफेस रख लीजिए। मैंने यहाँ पर ये चकला लिया है और इसके ऊपर सबसे पहले थोड़ी Cream लगाएंगे जो हमने पहले विप करी थी। और इसके ऊपर अब हम रखेंगे अपनी केक की पहली लेयर। हल्का सा प्रेस कर दीजिएगा ताकि ये अच्छे से चिपक जाए इस सरफेस के साथ। और अब हम अपने इस केक को ना सबसे पहले मॉइस्ट करेंगे इस शुगर सिरप के साथ। तो इसे ना बिल्कुल इस तरह से जैसे मैं मॉइस्ट कर रही हूँ ना, पूरे केक को अच्छे से मॉइस्ट करिएगा। तो बस ये शुगर सिरप से मॉइस्ट किया मैंने और इसके बाद अब इसके ऊपर लगा देंगे Cream. और इस Cream को इजीली लगाने के लिए ना मैंने इसे एक पाइपिंग बैग में फिल कर लिया था। अगर आपके पास पाइपिंग बैग ना हो तो आप जिप लॉक बैग में फिल कर लीजिएगा या फिर डायरेक्ट भी Cream को लगा सकते हैं आप। तो बस ये Cream की एक लेयर लगाने के बाद इसे ऊपर से थोड़ा इवन करेंगे, नॉर्मल किसी भी नाइफ़ या स्पैचुला से कर लीजिए। और इसके ऊपर अब हमें सारे स्टेप्स को रिपीट करना है। तो सबसे पहले हम ये केक की एक लेयर रखेंगे और जो केक का ऊपर वाला पार्ट था ना, जो थोड़ा अनइवन था, उसे मैं हमेशा मिडल में यूज़ करती हूँ ताकि जो नीचे और ऊपर का टॉप है वो हमें एकदम फ्लैट मिले। तो इसे मॉइस्ट करेंगे शुगर सिरप के साथ और फिर इसके ऊपर जाएगी Cream. तो ये Cream लगाने के बाद अब इसके ऊपर रखेंगे ये लास्ट फाइनल लेयर केक की, हल्का प्रेस करेंगे, शुगर सिरप से मॉइस्ट कर लेंगे और फिर इसके ऊपर Cream लगा देंगे। और अब की बार जो Cream है ना वो ऊपर भी लगानी है और केक की साइड्स को भी हम अच्छे से Cream से कवर कर लेंगे कुछ इस तरह से। तो इसे भी अब हम ऊपर से इवन करेंगे, स्पैचुला या नाइफ़ यूज़ कर सकते हैं आप। तो बस केक को मैंने अच्छे से इवन कर लिया है। अब हम अपने इस केक को ना एक बार फ्रिज में रख देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए ताकि ये जो आइसिंग है ना ये थोड़ी सी सेट हो जाए। और इसके बाद ना अपने केक को कवर करने के लिए मैं यहाँ पर ये Chocolate Ganache बना रही हूँ। तो इसके लिए सौ ग्राम Dark Chocolate में मैं डालूंगी तकरीबन seventy M L cream, Amul fresh cream लिए मैंने यहाँ, और साथ में एक बड़ा चम्मच बटर डालेंगे और इन तीनों चीज़ों को मेल्ट करेंगे। चाहे तो आप इसे माइक्रोवेव में मेल्ट कर लीजिए या फिर इस तरह से डबल बॉयलर पर। तो एक सॉस पैन में थोड़ा पानी गर्म करके फ्लेम को लो करिए और उसके ऊपर बोल रख दीजिए अपना ये चॉकलेट वाला, और इसे अब हम लगातार चलाते रहेंगे तो थोड़ी देर में चॉकलेट बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो बस हमारा ये Chocolate Ganache तैयार है। इसे एक साइड पे रखेंगे, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, नॉर्मल रूम टेम्परेचर के ऊपर जब ये आ जाएगा तब हम इसे अपने केक के ऊपर डालेंगे। और इसके बाद केक को भी फ्रिज से निकाल लेंगे और इसे ना मैंने आधे घंटे के लिए रखा था, ऊपर की आइसिंग थोड़ी सेट हो गई है और ये गनाश भी अब थोड़ा ठंडा हो गया है, नॉर्मल रूम टेम्परेचर के ऊपर है ये, बट ये अभी भी मेल्टिंग स्टेज में है जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इस गनाश को डालिए इस केक के ऊपर और पूरे केक को मैं इस गनाश के साथ कवर करूँगी। वैसे इस गनाश को इजीली पोर करने के लिए आप अपने केक को केयरफुली उठाकर एक रैक के ऊपर भी रख सकते हैं और फिर गनाश पोर करिए, सारा केक अच्छे से कवर हो जाएगा। एक्चुअली मेरी ये लास्ट मिनट प्लान चेंजेस हैं तो इसलिए मैं इसे रखना भूल गई पहले रैक के ऊपर।
अच्छा, ये आपके साथ भी होता है क्या ये लास्ट मिनट पे प्लान चेंजेस? अगर हाँ और हुआ क्या, ये मुझे ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में। तो चलिए गनाश से इसे अच्छे से कवर किया मैंने और एक्स्ट्रा गनाश को अब हम हटा देंगे। और इसके बाद अपने इस केक को ना एक बार मैं फिर से फ्रिज में रख रही हूँ तकरीबन आधे घंटे के लिए, ताकि ये गनाश थोड़ा सा सेट हो जाए। तो थोड़ी देर के बाद ये गनाश अब सेट हो गया है। अब इसकी फाइनल गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ी सी ये चॉकलेट शेविंग्स डाल रही हूँ। optional है, आप अपनी मनपसंद गार्निशिंग कर सकते हैं। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये बहुत ही tasty soft spongy chocolate cake. आप देख रहे हैं कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में। तो चलिए फटाफट से कट करेंगे। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है ये और अंदर की चॉकलेटी Cream साथ में गनाश बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं। तो आप भी ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।